Hello friends, Welcome to my channel आज के वीडियो में हम डिस्कूस करेंगे बायो टेक्नलोजी का हम जो यूज है वो प्लान ब्रीडिंग में किस वे में करते हैं या यूज और बायो टेक्नलोजी इन प्लान ब्रीडिंग ठीक तो हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो सबसे पहले हम ये देखते हैं जो कभी इचनल ब्रीडिंग है उसके क्या लिटेशन्स है मतलब नहीं तो जोमिष्ट नथे उसमें सबसे पहली समय है कि हेट्रोजाइगो सिटी मतलब diversity इतनी है हमारे पास कि उस कारण से क्या होता है hetero मतलब different ठीक है same नहीं रहता हो मतलब homozygosity it means same बट यहां पर heterozygosity है और वो extreme level पे हैं जो क्या है कि inbreeding जो plant species है उनमें inbreeding depressions भी available है जिसके कारण जो next generation रहता है वो vigorous हो नहीं कर पाता अपना तो इसके बाद जो second point है कि जो F1 hybrid रहता है वो क्या करता है वो जो parental दो parent हम use करते हैं crossing में तो उनका intermediate quality प्रोड्यूस करता है and third thing is that कि जो भी species रहते हैं जो भी plant रहते हैं crop रहते हैं उनका जो juvenile face रहता है वो बहुत long period तक रहता है इस कारण से जो भी process होती है किसी नए variety की selection की या screening की वो process बहुत tremendous हो जाती है sorry tedisius हो जाती है और tedisius के साथ साथ ही वो बहुत time consuming रहती है और long duration टेक करती है इस कारण से एक variety release करने में साथ से आठ साल लग जाते हैं तो यह कुछ limitations हो जाते हैं conventional breeding के तो अब हम देखेंगे कि plant biotechnology में what is the plant biotechnology जो की मतलब product क्या है market में हमारे पस और उसके benefits क्या है मतलब biotechnology की तो सबसे पहले जो plant biotechnology है यह क्या है अब precise process है in which scientific techniques are adapted to develop useful and beneficial plant एक तरह का एकदम precise है ना बोला गया है कि हां इतनी मातरा में use करना है तो हमको उतनी सुधता precision के साथ use करना पड़ेगा तो यह एक precise process है जिसमें कि हम जो scientific methods रहते हैं उनका use करते हुए किसी भी plant में जो हमको changes develop करना है या कुछ beneficial thing जीन इंसर्ट करना है वो चीज हम इंसर्ट करते हैं और plant को particular किसी environment के लिए adaptive बना देते थे उसके बाद traditional plant breeding में क्या होता है जो DNA रहता है DNA is a strand of gene ठीक है much like a strand of the pulse traditionally plant breeding combine many genes at once यह traditional में है तो traditionally में क्या होता है traditional जो डोनल रहते हैं इसमें माल लो यह देखिए आप माल लेजिए gene को यहाँ जो DNA है DNA को मतलब gene का strand बोला जारा है ठीक है बहुत तर जीन का strand है या फिर इसको हम simple way में समझ सकते है पर्ल्स का एक strand है मोतियों का strand है तो यहां पर यह जो अलग color का green में जो different color का एक पर्ल दिख रहा है यह हमारा desired gene है जो हमको चाहिए तो हम क्या करेंगे donor के पास है यह चीज हम cross कराएंगे तो कोई हमारी commercial वेराइटी उसके सथ हम ने cross कराया तो फिर हमने जो new variety develop की तो यहां पर क्या हो गया इसके साथ साथ जो donor है उसमें जो unwanted gene भी आ गया तो क्या होगा यहां पर हमारे पास एक desired gene है हमको इसको transfer करना है commercial variety में लेना है तो क्या करना है हमको मतलब traditional breeding की जगा हमको plant breeding यूज करना है तो इससे क्या होगा जो हमको desired gene है वह ही transfer होगा और जो unwanted gene जो हमको नहीं चाहिए वो transfer नहीं होंगे तो इसमें क्या होता है using plant biotechnology a single gene may be adapted to a strand sorry added to a strand अब हम देखते है what is the plant tissue culture plant tissue culture जाने से पहले word है totipotency totipotency मतलब होती है किसी भी plant में जो cell रहता है cell जानते हो किता छोटा होता है पूरे cell मतलब बहुत तारे cell मिलते है तो tissue बनते है तो एक cell जो रहता है उसके पास इत्ती चंपता रहती है कि वो cell develop हो के same जिस plant से वो cell लिया गया है as it is वो plant बनाने की चंपता रखता है single cell has the ability to regenerate into a whole plant that is known as the totipotency so what condition do plant cell need to multiply in vitro तो सबसे पहले freedom from the competition क्योंकि हम उनको lab condition in vitro मतलब lab condition में जब कर रहे है तो वहां पर कोई competition नहीं है उसके पास nutrient और जो removal of waste product and a controlled environment तो यह जो है conditions रहते हैं जो plant cell को required होते हैं in vitro में and applications कहके हैं तो सबसे पहले biotechnology का बता रही हूं seed culture में seed culture करने से क्या होता है increasing the efficiency of germination of the seed that are difficult to germinate in vivo मतलब full condition में जो seed germinate नहीं हो पाते वो seed क्या बहुत efficiency के साथ lab condition में germinate किया जा सकते हैं by the process of seed culture और जो भी ऐसे precocious germination कर सकते हैं मतलब समय से पहले germination कर सकते हैं by the application of plant growth regulators, production of a clean seedling of fax plant और maristrim culture then हम embryo culture यह इसका second use embryo culture है embryo culture में क्या होता है सबसे पहले जो एक problem होती embryo abortion की वह सबसे पहले overcome की जा सकती है overcoming the embryo abortion due to the incompatibility barriers जो self-incompatible barriers रहते हैं जिसके कारण self किसी-किसी plant में embryo abort हो जाता है और seed का formation नहीं हो पाता तो यह problem जो हो sol हो जाती है biotechnology का method जो उसको use करने से second thing is that overcoming the seed dormancy and self-sterility of the seed third embryo rescue is distinct that is the inter-specific or inter-generic hybridization where endosperm developed is poor तो embryo rescue के रहता है endosperm जो रहता है वो प्रवाइट करता है जब तक embryo एक self-plant में डेवलप नहीं हो जाता जब तक उसके पस खुद की चमता नहीं रहती बनाने की तब तक endosperm में जो संचीत भोजी पतार्त रहते हैं food रहते हैं वो embryo transfer sorry endosperm transfer करता है embryo को but just कोई भी ऐसा मान लिजे हमको desired plant चाहिए उसका हमको पता है कि endosperm बहुत poor quality का या development अच्छे से नहीं हुआ है तो plant जो seed हमको लगाना है वो seed मर जाएगा क्योंकि seed में endosperm develop नहीं हो पाया तो हम क्या करेंगे embryo rescue कर लेंगे embryo को निकाल कर हम उसको particular media में nutrient media में grow कर लेंगे तो यह process से हमारा जुराएगा embryo बच जाएगा और हमारा seed develop हो जाएगा यह चीज उसके बाद है shortening of the breeding cycle क्योंकि जो conventional method इससे पहले मैं बताई कि बहुत लंबा होता है तो इस process से क्या हो रहा है जो हमारा breeding cycle है जो बहुत सालो साल चल रहा था वो हम कम कर रहे है अब हमारा third है ovule या ovriculture तो यहां पर हम सबसे पहले N number heploid plants N number plants डेवलप कर सकते है pollen या फिर ovule का यूज करके तो production of heploid plants इसके अलावा a common x plant for the initiation sorry initiation of the somatic embryogenic culture and overcoming the abortion of embryo fight hybrids at very early stage of development due to the incompatibility barriers same चीजे in vitro fertilization for the production of distinct hybrids avoiding style and sorry stigmatic incompatibility that inhibit the pollen germination and pollen tube growth तो जो in vitro fertilization है वो basically क्यों क्या जाता है कुछ ऐसे जो stigmatic incompatibility barriers रहते हैं उनको avoid करने के लिए hybrids में जिससे क्या होगा pollen germination and pollen tube growth जो inhibit हो जाता था वो सही रूप में हो पाएगा उसके बाद है हमारे पस एंथर या micro pore culture जो एंथर है उसमें क्या होता है production of haploid plants same चीज़ इसमें भी production of the homozygous deployed line through the chromosome doubling हम क्या करते हैं chromosome doubling करके same homozygous deployed line produce कर सकते हैं thus reducing the time required to produce the inbred line and uncovering the mutation or recessive phenotype organ culture में क्या होता है है कोई भी प्लांट का ओर्गन है that can serve as a ex plant to initiate culture अब हम suit apical maritime culture देखते हैं इसमें इसका यूज करके हम virus free germ plasma production कर सकते हैं तो जो mass production होता है mass production of desirable genotype मतलब जो genotype हमको चाहिए उसका mass production कर सकते हैं बहुत जादा मात्रा में large मात्रा में production कर सकते हैं इसके अलावा facilitation of the exchange between the location मतलब production of हमको clean material मिल रहा है क्योंकि वाइरस free रहेगा cryopreservation it means cold storage cryopreservation बहुत तरगा होता है तो उसका मतलब storage भी कर सकते हैं cold and in vitro conservation of germ plasma भी कर सकते हैं अब हम देखते है somatic embryogenesis इसमें क्या होता है mass multiplication production of artificial seed हमको artificial seed production करना है तो हम symmetric embryogenesis में जाएंगे इसका कोई part regeneration करना है तो सबसे बढ़िया source है at source material for the embryogenic protoplast amenable to mechanization and for the bioreactors अब हम देखते हैं embryogenic culture system for vitis के लिए सबसे पहले leaf explant लिये हमने उसके इनिसियेशन from the leaf of sorry leaf on the nb2 medium हमने medium nb2 medium लिया था explant क्या है leaf को as a explant embryogenic scalars देखे develop होने लगा and then embryo development start हो गया तो यह क्या है embryogenic culture vertice में vertice मतलब जानते है ना अंगूर में then organogenesis organogenesis में क्या होता है यह भी एक major path regeneration का इसका भी mass multiplication के जा सकता है और इसमें क्या होता है conservation of germ plasm at the normal अब यहां पर देखे initiation from the stamen and pistil stamen and pistil से कैसे initiation start होता है तो सबसे पहले हमने x plant के रूप में लिया stamen के रूप में अब जो यह x plant है इसमें हमने क्या-क्या callus formation होने लगेगा from the connective जो tissue उसके द्वारा callus formation होगा और यह callus formation रहेगा यह क्या करेगा filament deep form करेगा and then embryogenic callus बनेगा यह embryogenic callus embryo में डवलप होगा और embryo क्या होगा germinate हो जाएगा this is the whole process of the initiation from the stamen and pistil in vitro mutagenesis क्या होता है इसका यूज करके हम poly poly ID induction करते है and साथ ही साथ genetic variability का introduction भी होता है तो genetic transformation इसमें क्या है introduction of the foragen DNA to generate the novel genetic combination हमको कोई desirable combination चाहिए तो हम क्या करेंगे बाहरी जो foragen DNA है किसी और plant कर DNA किसी और plant में insert करेंगे या introduction करेंगे ताकि हमको novel तरह का combination मिल पाए many different ex-plant can be used depending on the plant species and its favored method of regeneration as well as the method of transformation तो यह regeneration के method को भी favor करता है और साथ ही साथ transformation के method को भी favor कर रहा है और यह depends करता है type of species plant species उसके basis पे used to study the function of gene तो इसका use इसलिए भी क्या आता है कि जब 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 तब भी हम genetic transformation का use करते हैं ठीक है तो genetic transformation होता कैसे है आप देखकते हैं यहाँ पर सबसे पहले embryo इसके बाद इसके बाद हमने उसका क्या किया culture में उसको रखा agro culture then हमने co cultivate 48 hours तक then हम उसके बाद co cultivate करने के बाद wash कर देंगे ex plant को जब जब वाश कर देंगे तो क्या होगा callus induction जो medium रहेगा उसमें उसको transfer करेंगे तो callus का formation होने लगेगा and then embryo development medium में रखेंगे embryo बनेगा फिर उसके बाद select करेंगे मतलब select करेंगे हम transgenic embryo using the GFP and MPT second system का and जो हमने select किया उसको हम regenerate करेंगे transgenic plant के रूप में तो यह पूरा प्रोसेज है genetic transformation system का application है जो इसके यह है कि disease resistant के लिए हम यूज करते हैं insect resistant हमको crop develop करना है salinity tolerance heavy metal tolerance improved nutritional characteristics तो हम इसका यूज करते हैं और आप देख सकते हैं कि more than 50 biotech food products have been approved for commercial use in the United States जैसे कि canola है corn cotton papaya potatoes soybean square sugar beets sweet corn tomato advantages food quality quantity eco-friendly limitation recent scientific advance and tangible benefit may not be long term क्योंकि एक time के बाद हो सकता है human health